नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी सुस्मा किचन में स्वागत है आपका आज मैं बनाऊंगी मसालेदार बेसंचीला जो बहुत ही स्वाधिश्ट है जो प्रोटीन से भरा हुआ है और सेहत से भरपूर है आप इसे हरी चटनी के साथ खाए बहुत ही टेस्टी लगता है तो चल एक बरतन में हम एक कटोरा चना वेशन लेंगे उसके बाद हम इसमें एक कटोरी उबले हुए आलू को चिल कर मैस कर लेंगे और उसको भी इसमें डाल देंगे एक बड़े प्याज को बारी काट कर इसमें डाल दे अब एक टमाटर को भी बारी कटा हुआ करके इसमें डाल उसके बाद इसमें धनीय पत्ता को बारी काट कर इसमें डाल दे अब इसमें एक चमाच, हरी चटनी डाल दे अब इसमें हम थोड़ी हल्दी डाल देंगे नमक आप सौध के नुसार डाल सकते हैं उसके बाद इसमें थोड़ा हिंग डाल देंगे उसके बाद इसमें थोड़ा जीरा डाल देंगे अब हम इसको अच्छे से मैश करके मिक्स करके इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बेटर तयार कर लेंगे इस तरह से पानी डाल लिए और चलाते रहिए ताकि इसमें गुठलिया ना आए इस तरह से आप चलाते रहिए इसमे थोड़ा सा चावल काटा डाल देंगे इससे थोड़ा कुरकुरी हो जाता है पृरसे इसमें थोड़ा पानी डालके बिटर अच्छे से तयार कर लिजे हो गया हमारा बिटर तयार यह देखिए हमारा बटर तयार हो रहा है अब एक हम पैन में थोड़ा तेल गरम करेंगे तेल बिल्कुल भी जाए यह हम बहुत कम तेल में बना रहे हैं जो टेश्टी भी होता है और हिल्दी भी होता है जीला को बनाने के लिए राय का तेल का इस्तिमाल कर दें राय का तेल बहुत ही अच्छा हुक्षा हूटा बनाएं कहने में आए मिरम में चीले को टावे पर डालेंगे एक करचुल डाल दिजिए इस तरह से डालिए थोड़ा थोड़ा फेला भी दीजिए इसको आप दीमियाच पे पक लाल करें फिर दोने तरफ से पलट कर अच्छे से राल कर ले यह देखें एक तरफ से हमारा चीला लाल हो गया अब हम इसको पलट देंगे ताकि इसके उपर अच्छे से लाल हो जाए लाल हो जाए तब इसको एक बरतन में निकाल ले ये देखिए हमारा चीला तयार हो गया इसी तरह से आप सारे चीला को बना लीजिए ये देखिए इस तरह से सारे चीला को बना कर पलेट में निकाल ले इसा लगा इसका वीडियो अगर अच्छा लगा तो कमेंट में जरूर बताईएगा और चैनल पर नए हो तो लाल लले बटन को दबा कर सब्सक्राइब कीजिए ये देखिए मसाले दा चीलत तयार हो गया आप इसे हरी चटनी या चाय के साथ खाएं बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है चलिए अब हम मिलते हैं फिन अगले वीडियो में